नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Indian technical institute पर। और दोस्तों आप सभी के लिए जो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल की जो अपनी सीरीज चल रही है उसका सेकंड पार्ट लेके आ गए हैं। इससे पहले जो है हमने एक और सीरीज जो है वो कंप्लीट करवा दी थी, जिसके अंदर चैप्टर वाइज जो आपका सिलेबस है वो कंप्लीट करवाया था, जिसके साथ जो क्लासेज है वो आपको इसी चैनल के ऊपर मिल जाएगी। अगर वो आपको देखनी है तो आपको जो है एम्प्लॉयबिलिटी स्किल सेकेंड ईयर के नाम से एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसके अंदर आपको सारी की सारी वो क्लासेज वहाँ पे मिल जाएगी दोस्तों। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ पे जाके उन क्लासेज को देख सकते हैं। और इससे पहले की जो क्लास है वो भी आपको उसी प्लेलिस्ट में मिलेगी और इसके बाद आने वाली जो क्लासेज है वो भी आपको उसी प्लेलिस्ट में मिलेगी। और अगर आप नोटिफिकेशन चाहते हैं कि आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें इन क्लासेज का, तो उसके लिए आपका चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए और साथ में बेल आइकन प्रेस होना चाहिए, तभी आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन जो है इन सभी क्लासेस का मिलता रहेगा। तो इस क्लास के अंदर आपके जो है जो हमने पिछली क्लास के अंदर क्वेश्चन किए थे उससे आगे के जो क्वेश्चन हैं वो अपने इस क्लास के अंदर कंप्लीट करके देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज का आपका पहला क्वेश्चन है वो क्या रहने वाला है। तो दोस्तों आज के पहले क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है रिज्यूम का अर्थ है, यानी कि रिज्यूम जो है उसका क्या अर्थ है। किसी भी स्किल, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की जानकारी देने वाला एक प्रभावशाली डॉक्यूमेंट है, या फिर कल्पना काल्पनिक जानकारियाँ देने वाला डॉक्यूमेंट है, एक डॉक्यूमेंट जो एम्प्लॉयर को किसी भी जानकारी देने के लिए उपयोग किया जा सकता है, या फिर स्टोन। तो देखिए सिंपल सी बात है, एक ऐसा डॉक्यूमेंट ये होता है जिसके अंदर आपकी जो है स्किल होती है, क्वालिफिकेशन होता है, आपकी एक्सपीरियंस होती है, उन सभी को आप इसके अंदर रिज्यूम के अंदर लिख के और सामने जहाँ पर भी आप जॉब करना चाहते हैं उसको देते हैं दोस्तों। तो इसका मतलब किसी भी स्किल, क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस की जानकारी देने वाला जो एक डॉक्यूमेंट होगा प्रभावशाली, वो एक तरीके का रिज्यूम कहलाएगा। तो ये क्वेश्चन अगर आपके पेपर में आता है तो इस टाइप से इसका आंसर करना होगा दोस्तों। अब इसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है रिज्यूम में शामिल की स्किल और स्ट्रेंथ है, उपलब्धियां, योग्यता, communication, positive thinking and technical skill, या अब की जो है सभी। तो दोस्तों इसके अंदर जो है इसका राइट आंसर रहेगा सभी, यानी कि आपके जो है रिज्यूम के अंदर जो है की स्किल क्या होनी चाहिए, तो उपलब्धियां यानी कि किन किन पॉइंट को आपने हाईलाइट किया होना चाहिए। तो आपकी जो भी उपलब्धियां हैं, आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपके जो कम्युनिकेशन स्किल है यानी कि जो बातचीत करने का जो तरीका है उसके बारे में, तो उन सभी के बारे में आपकी जो है हाईलाइट किया होना चाहिए। तो यानी कि ये सही है, यानी कि तीनों के तीनों जो है आपकी हाईलाइट किए होने चाहिए। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि पूछे सुने दोहराएं एक ऐसी तकनीक है जिसका उपयोग ग्राहक से प्रश्न पूछकर उनकी खालिस्तान को समझने में आवश्यक जो है किया जाता है। यानी कि पूछे सुने दोहराएं एक ऐसी तकनीक है जिसका उपयोग ग्राहकों से प्रश्न पूछकर उनकी खालिस्तान को समझने में किया जाता है, यानी कि आवश्यकताओं को समझने में मदद करता है, परिवार को समझने में मदद करता है, पृष्ठभूमि को या जॉब प्रोफाइल। तो सिंपल सी बात देखिए कि आप किसी से क्वेश्चन पूछेंगे तो उसके बाद में जो आपका ग्राहक है उसके बारे में आप कौन सी चीज़ के बारे में पूछेंगे, उसके फैमिली के बारे में थोड़ी पूछेंगे या उसके काम के बारे में थोड़ी पूछेंगे, उसको किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, किस चीज़ की ज़रूरत है उसके बारे में पूछेंगे। तो इसका मतलब कि आप जो है अगर किसी से पूछे सुने दोहराए तकनीक जो है अगर किसी के साथ में आजमाते हैं तो उसकी किन चीज़ों के बारे में पता लगेगा, आवश्यकताओं के बारे में। और पूछे सुने दोहराए हैं, इनके अंदर तीनों के तीनों जो है पूछना, सुनना और दोहराना, इन तीनों के बाद में बारे में हमने जो पिछली क्लास है उसमें डिस्कस कर लिया था दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि खुले सिरे वाले प्रश्न वो है जिनका उत्तर सीधे से हाँ या ना में दिया जा सकता है। यानी कि खुले सिरे वाले प्रश्न वो है जिनका उत्तर जो है हाँ या ना में दिया जा सकता है। तो जी नहीं, आपके खुले सिरे वाले वो प्रश्न नहीं है जिनके अंदर जो है हाँ या ना में आंसर दिया जा सके। तो दोस्तों इसके अंदर हमने ट्रू एंड फॉल्स यानी कि सही और गलत वाले क्वेश्चन इसलिए डाले हैं कि आपसे इस तरीके क्वेश्चन आ जाता है कि इससे संबंधित नहीं है, तो आपको बताना पड़ सकता है कि कौन सा संबंधित नहीं है। या फिर आपने देखा होगा कई बार क्वेश्चन आता है कि निम्न को सम्मिलित कीजिए, तो चार ऑप्शन दे रखे होते हैं, सामने चार ऑप्शन होते हैं, उनको एक दूसरे के साथ में मिलाना होता है। तो आपको यहाँ पर इसीलिए क्वेश्चन दिया है कि अगर आपके इस टाइप का क्वेश्चन आता है तो आपको आराम से आते होंगे वो क्वेश्चन। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है पूछे सुने दोहराएँ तकनीक में बंद सिरे वाले प्रश्नों का उपयोग वार्तालाप के साधन के रूप में किया जाता है। यानी कि सही है गलत है, यानी कि पूछे सुने दोहराए जो तकनीक है उसके बंद सिरे वाले जो प्रश्न होते हैं उनमें उपयोग वार्तालाप जो है उसके लिए किया जाता है, यानी कि बिल्कुल सही बात है, जी हाँ किया जाता है। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर, अंदर पूछा गया है कि पूछे सुने दोहराए तकनीक में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है। यानी कि पूछे सुने दोहराएँ तकनीक में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है। ध्यानपूर्वक सुनिए, प्रयास कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा संभव प्रोडक्ट बेचें, ध्यान दीजिए, बीच में दखल या बाधा मत दीजिए। तो पूछे सुने दोहराए तकनीक में निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है, तो सिंपल सी बात है कि प्रयास कीजिए कि ज़्यादा से ज़्यादा संभव प्रोडक्ट बेचें। तो सिंपल सी बात है कि प्रोडक्ट बेचने के ऊपर आपका मेन फोकस नहीं है कि आपने कोई उसने जो आपका ग्राहक है उसने आपको क्या बोला है उसको ध्यानपूर्वक सुनना चाहिए, ठीक है ना, और ध्यान देना चाहिए कि आपका जो प्रोडक्ट है वो आप बेच सकते हैं या नहीं बेच सकते हैं, या फिर कैसे जो उसको बेचना है, या फिर बीच में दखल या बाधा नहीं देनी है। तो सही बात है ये तीनों के तीनों, लेकिन जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट बेचने के ऊपर अगर आपका ध्यान है तो आप जो है सही तरीके से काम नहीं करेंगे। अब इसके बाद में देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि एक बार आपको सारी जानकारी मिल जाए, यानी कि एक बार आपको सारी जानकारी मिल जाए फिर आपको इन्हें जो है समरी करने की और इन सभी ग्राहक को दोहराकर वापस पुष्टि करने की आवश्यकता है। यानी कि एक बार जो है आपको सारी की सारी जानकारी मिल जाए, यानी कि ग्राहक ने आपको सारी की सारी जो जानकारी है वो संक्षिप्त में बता दी है कि आपको उसको क्या चीज़ चाहिए, कितनी रेंज में चाहिए, तो आप जो है वो सारी की सारी जानकारी एक बार फिर से दोहरा के पुष्टि करनी चाहिए। तो जी हाँ, आपकी जो है करनी चाहिए, क्योंकि सिंपल सी बात है, उसने आपको बोला, हो सकता है उससे कोई जो है मिस हो गया हो, तो उसके लिए अगर आप उससे दोहराएंगे तो वो आपको दो चीज़ें और भी बता सकता है। तो इसका मतलब उसको जो है सारी की सारी जो बातें हैं वो आपको एक बार दोहरा के क्रॉस चेक कर लेना चाहिए कि उसको इतनी ही चीज़ों की रिक्वायरमेंट थी दोस्तों। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि ग्राहक से यह सीधे ही पूछना कि आप क्या आप सेल या सर्विस को क्लोज करना चाहते हैं, अप्रत्यक्ष क्लोजिंग कहलाती है। यानी कि आपका ग्राहक से यह सीधा ही पूछना कि आप सेल या सर्विसिंग को क्लोज करना चाहते हैं, यह अप्रत्यक्ष या क्लोजिंग कहलाती है। तो जी हाँ, ये जो है गलत है कि आपकी अप्रत्यक्ष या क्लोजिंग कहलाती है, ये आपकी नहीं कहलाती है अप्रत्यक्ष या क्लोजिंग। अब इसके बाद में तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि इस सर्विस का भुगतान मैडम आप कैश करेंगे या कार्ड से, यह अप्रत्यक्ष क्लोजिंग का एक उदाहरण है, सही है या गलत है? तो बिल्कुल सही है, यानी कि आप जो है सीधे ही जो है आप बेचने के बाद में उससे पूछ रहे हैं कि आप पेमेंट कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब आप जो है इनडायरेक्टली उसको ये बोल रहे हैं कि जी हम लोग इतना ही सामान आपको बेचना चाहते हैं। जैसे आपके घर पे कोई आता है तो आप अगर उसको ये बोल देते हैं कि ठीक है जी मिलते रहिएगा, तो इसका मतलब उसको भी पता लग जाता है ना कि ठीक है ये आपको जो है भेजने की बात कर रहा है, यानी कि आप जो है अपने घर जाइए, ये बात जो है वो इनडायरेक्टली कर रहा है। अब देखिए इसी तरीके का क्वेश्चन ये पूछा गया था। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है यदि सेल क्लोज नहीं होती है तो यह महत्वपूर्ण है कि ग्राहक से तर्क वितर्क नहीं किया जाए। यानी कि अगर आप जो है किसी को सामान जो है नहीं बेच पा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसके साथ में जो है तर्क वितर्क करें, यानी कि उसके साथ में ज़्यादा जो है <clears throat> मिसबिहेव करें या फिर ज़्यादा जो है क्वेश्चन आंसर पूछें।
क्योंकि इससे ये हो सकता है कि ग्राहक आपकी शॉप पे दोबारा ना आए या फिर जो है आप दोबारा से जो है प्रोडक्ट उसको ना बेच पाए। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि यदि कोई ग्राहक आपको सेल को क्लोज करने में मदद ना करे तो आपको पुनः प्रयास करना चाहिए। यानी कि अगर आप किसी को सामान बेच रहे हैं और सामान बेचना बंद जो है वो आप वो अगर नहीं करने में मदद कर रहा है, यानी कि अगर वो जान नहीं रहा है तो आपको एक बार फिर से सामान बेचने का प्रयास करना चाहिए। तो जी हाँ, आपको एक बार फिर से प्रयास करना चाहिए ताकि हो सकता है कि आपका सामान वहाँ पे बिक जाए। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है, यह महत्वपूर्ण है कि ग्राहक को कारण पूछा जाए कि वे क्यों नहीं खरीदना चाहते, इससे आपको उन्हें बेहतर विकल्प देने की मदद मिल सकती है। तो जी हाँ, अब सिंपल सी बात है कि कोई चीज़ खरीदने आया हुआ है आपकी शॉप पे और जो है आप जो है उसको वो खरीद नहीं रहा है, तो आप उससे पूछे कि आप जो है क्यों नहीं खरीद रहे हैं, क्या कारण है। तो आपको जब वो रीज़न बताएगा, अगर उसने बोल दिया कि महंगा है तो आप उसको सस्ता आइटम दिखा सकते हैं। वो बोल सकता है कि इसका तो ये कलर सही नहीं है तो आप उसको कलर सही करके दे सकते हैं। तो जो भी उसका कारण है उसका निवारण कर, कर सकते हैं। तो यानी कि ये बिल्कुल सही है। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पूछा गया है कि प्रोफेशनल नेटवर्किंग किस माध्यम से किया जा सकता है, यानी कि प्रोफेशनल नेटवर्किंग किस माध्यम से किया जा सकता है। तो सिर्फ ऑनलाइन, आमने सामने कम्युनिकेशन, दोनों ऑनलाइन और आमने सामने कम्युनिकेशन, इनमें से कोई नहीं। तो सिंपल सी बात है कि आपसे पूछा गया है कि प्रोफेशनल नेटवर्किंग किस माध्यम से किया जा सकता है, तो दोनों ऑनलाइन होने चाहिए और आमने सामने जो है दोनों का कम्युनिकेशन होना चाहिए। यानी कि अब देखो सिंपल सी बात है कि आपको जो है कि मोबाइल पर वीडियो कॉल पे बात करनी है तो पहली चीज़ दोनों ऑनलाइन होने चाहिए, दूसरा दोनों आमने सामने जो है आपके सामने बात करने चाहिए, तभी जो है आपका एक प्रोफेशनल नेटवर्किंग बनेगा। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि ग्राहक का अभिवादन करते समय मुझे अनौपचारिक अभिवादन की आवश्यकता है, यानी कि ग्राहक का अभिवादन करते समय जो है मुझे अनौपचारिक अभिवादन की आवश्यकता है। तो जी नहीं, आपको जो है अगर आपको अभिवादन करना है तो अनौपचारिक नहीं होना चाहिए, यानी कि जो आप दिखावे के लिए अभिवादन ना करें, यानी कि अपने बोलते हैं ना कि आइए सर आइए सर, तो दिखावे के लिए ना करें, तो ये आपका एक तरीके का अभिवादन की आवश्यकता है क्या, तो नहीं है ना, यानी कि इसका जो राइट आंसर क्या रहेगा, गलत। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है मैं अच्छा हूँ को ऐसे भी कहा जा सकता है, यानी कि मैं अच्छा हूँ को ऐसे भी कहा जा सकता है, मैं हूँ क्या अच्छा, यानी कि आपसे पूछा गया है कि मैं अच्छा हूँ, तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट करके बताइए कि मैं आपके लिए कैसा हूँ, अच्छा हूँ क्या। तो अब देखिए इसके अंदर आपको ऑप्शन क्या दिए गए हैं, मैं ठीक हूँ, मैं अप्रसन्न हूँ, मैं भावुक हूँ, या फिर जो है स्टोन। यानी कि अब देखिए सिंपल सी बात है, अगर आप मैं अच्छा हूँ, मैं ठीक हूँ अगर आप बोलते हैं तो इसका मतलब आप यही कह रहे हैं ना एक तरीके से कि मैं ठीक हूँ यानी कि मैं अच्छा हूँ। तो यानी कि इसका जो राइट आंसर रहेगा वो रहेगा ए ऑप्शन। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि गुणवत्ता चक्कर खालिस्तान को व्यक्त रखता है, यानी कि गुणवत्ता चक्कर खालिस्तान को व्यस्त रखता है काम संबंधी मुश्किलों को हल करने में, कर्मचारी, मालिक, प्रबंधन, ग्राहक ऑप्शन दिए गए हैं। यानी कि गुणवत्ता चक्कर कर्मचारी को व्यस्त रखता है, मालिक को व्यस्त रखता है, प्रबंधन को व्यस्त रखता है या ग्राहक को व्यस्त रखता है। तो गुणवत्ता जो चक्कर होता है दोस्तों वो आपका कर्मचारी जो होते हैं उनको क्या रखता है, व्यस्त रखता है काम संबंधी मुश्किलों को हल करने में दोस्तों। अब देखिए इसके बाद में आपसे पूछा गया बिना चेहरे पर मुस्कान लाए किसी ग्राहक का अभिवादन करना ठीक है, यानी कि आप किसी को अपनी शॉप पे बुला रहे हैं या फिर जो है आप किसी को अभिवादन कर रहे हैं और बिना मुस्कुराहट के कर रहे हैं, किसी के ऊपर कोई ना तो रिएक्शन है या फिर आपका मूड नहीं है अभिवादन करने का, तब भी आप उसको जो है बुला रहे हैं कि आइए सर। तो इसका मतलब आपने कभी भी देखा होगा कोई भी शॉप पे जाते हैं तो वो एक तरीके से हल्की सी स्माइल होती है उनके फेस पे कि आइए सर आइए सर कहते हैं ना। तो इसका मतलब कोई भी जो है बिना चेहरे पर मुस्कान लाए ग्राहक का अभिवादन करना चाहिए क्या? तो जी नहीं करना चाहिए, ये बिल्कुल गलत है। क्योंकि अब सिंपल सी बात है, किसी का इस तरीके से अभिवादन करोगे तो उसको भी पता लगेगा कि आप जो है बस ऊपर ऊपर से दिखावा कर रहे हैं दोस्तों। अब इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया ग्राहक को स्थान स्पेस देना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना उसे उचित आई कॉन्टैक्ट बनाना है। यानी कि ग्राहक को स्पेस या फिर स्थान देना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना उसे उचित आई कॉन्टैक्ट बनाना है। यानी कि देखो कि कोई भी जो आपका ग्राहक है उससे आप जो है सामने कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो आई टू आई कॉन्टैक्ट होना चाहिए, यानी कि उसकी आंखों में देखने चाहिए आप। दूसरा, उसके पास पर्याप्त जो है जगह होनी चाहिए कि उसको खड़ने के लिए जो है या फिर उसको जो है चेंजिंग रूम के लिए। तो इसका जो राइट आंसर है वो आपका क्या रहेगा, सही रहेगा। यानी कि ये जो है आपका बिल्कुल सही है कि ग्राहक को या स्पेस देना उतना ही महत्वपूर्ण है जितना उससे आई कॉन्टैक्ट बनाना है दोस्तों। अब आपसे पूछा गया नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर कि सीनियर और उम्र में बड़े ग्राहक को अभिवादन औपचारिक तरीके से किया जाता है, यानी कि आपका जो है सीनियर या उम्र में बड़े ग्राहक को अभिवादन औपचारिक तरीके से किया जाता है। यानी कि अब कहते हैं ना कि नमस्कार अंकल, तो उस तरीके से आपका जो है अभिवादन किया जाना चाहिए। तो यानी कि बिल्कुल सही है कि आपका अगर कोई सीनियर या उम्र में कोई बड़ा है और ग्राहक है आपका, तो आप जो है उससे थोड़ा सा फैमिली ईयर रहिए और उसको जो है नमस्कार वगैरह करके रखिए ताकि वो भी उसको भी अच्छा लगता है, क्योंकि फैमिलियर लगता है उसको। अब देखिए इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर आपसे पूछा गया है कि इनमें से गलत कथन कौन सा है। इनमें से गलत कथन कौन सा है? परिचित हो या अपरिचित उनका अभिवादन करना चाहिए, परिचित हो या अपरिचित उनका अभिवादन करना चाहिए, या फिर कार्यस्थल पर अभिवादन मित्रों को अभिवादन करने से भिन्न है, या फिर किसी का अभिवादन करते समय बॉडी लैंग्वेज उतनी महत्वपूर्ण नहीं जित-, जितने आपके शब्द है, या फिर अभिवादन करने के दो प्रकार है, औपचारिक और अनौपचारिक। तो इनमें से इसने पूछा गलत कथन कौन सा है। जैसा मैंने ऊपर बोला था ना आपको कि आपका ट्रू एंड फॉल्स वाले जो क्वेश्चन हैं वो अगर आते हैं आपके पेपर में तो इस टाइप के क्वेश्चन सही या गलत वाला इस तरीके का क्वेश्चन आ सकता है कि इनमें से कौन सी चीज़ गलत है। तो आपको पता होगी अगर पहले वाली जो ट्रू एंड फॉल्स में सारी चीज़ें, तो इसमें अगर आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं तो आपको पता लग जाएगा कि ये जो चीज़ है ये आपकी गलत है। तो देखिए आपको दिया गया है परिचित हो या अपरिचित उनका अभिवादन करना चाहिए, तो यानी कि कोई आपका जानकार है या अनजान है तो उसको जो है अभिवादन होना चाहिए, तो बिल्कुल सही बात है। कार्यस्थल पर अभिवादन मित्रों के अभिवादन से अलग है, यानी कि अब देखो सिंपल सी बात है, जहाँ पर आप काम करते हैं और जो आपके साथी मित्र है उनके साथ आपका जो है अभिवादन यानी कि जो है बोलचाल करने का जो तरीका है वो सारा कुछ अलग है ना, तो ये भी सही है एक तरीके से। इसके बाद में किसी भी अभिवादन करते समय बॉडी लैंग्वेज उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितने आपके शब्द है, तो ये बहुत ही गलत है। क्योंकि अब देखो सिंपल सी बात है, किसी का अभिवादन करते समय बॉडी लैंग्वेज भी उतनी इंपॉर्टेंट है जितने आपके शब्द है, क्योंकि आप जो है सही तरीके से अगर बॉडी लैंग्वेज के साथ में अगर बोलेंगे तो थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगता है, थोड़ा सा उसका जो है इफेक्ट ज़्यादा पड़ता है। इसके बाद में अभिवादन करने के दो प्रकार है, औपचारिक और अनौपचारिक, ये बिल्कुल सही है। तो इसका मतलब कि किसी का अभिवादन करते समय बॉडी लैंग्वेज उतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितने आपके शब्द है, ये इसका राइट आंसर रहेगा। तो ये आपका कथन जो है वो बिल्कुल गलत दिया गया है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये जो सारे के सारे क्वेश्चन हैं ये आज आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गए होंगे। तो अगर आपके समझ में आ गए तो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर कमेंट कीजिएगा दोस्तों। और इससे आगे के जो क्वेश्चन है वो आपको नेक्स्ट क्लास में मिल जाएंगे। तो मैं जो नेक्स्ट क्लास है वो जल्द ही प्रोवाइड करवाने की कोशिश करूंगा। दूसरा, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हुए हैं, यानी कि आप चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, क्योंकि आगे आने वाली जो क्लासेज होती हैं उनके नोटिफिकेशन अगर आपका चैनल सब्सक्राइब होता है तो ही मिलते हैं दोस्तों। और वीडियो आपको कैसी लगती है और आपके जो है अगर साथी मित्र है उन तक वीडियो को शेयर करना है और जो है आपको वीडियो को लाइक करना है, ये जो तीन चार चीज़ें होती है ये आप करते रहिए, ताकि जितनी मेहनत हम आपके लिए करते हैं उसके लिए मुकाबले ये बहुत ही कम है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी क्लासेस, और आपके लिए एक नेक्स्ट क्लास लेके जल्द ही मैं आने वाला हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।